अब हम ना इसके पीछे का आपको थोड़ा सा और स्टैटिक्स भी बताते हैं कि सीन क्या है। देखिए 2025 में कनाडा के अंदर चुनाव होगा और चुनाव के अंदर ट्रूडो को ना राजनीतिक पार्टियों में खालिस्तानियों के समर्थन की जरूरत पड़ेगी। अब इसको थोड़ा सा गेम को आप समझने की कोशिश करिए कि अब यहां देखिए साढ़े नौ लाख के आसपास पंजाबी बसे हैं, आठ से नौ लाख के आसपास पंजाबी हैं यहां पे, सात से सात, साढ़े सात लाख के आसपास सिख यहां पर रहते हैं और लगातार सिखों की पॉपुलेशन यहां पर बढ़ती जा रही है। हर पांच साल में यहां पर सिख डबल होते जा रहे हैं। क्यूबेक, अल्बर्टा, ब्रिटिश कोलंबिया और ओंटारियो चार जगह ऐसी है जहां पर बड़ी मात्रा में सिख हैं। यहां की जो कनाडा की संसद है ना, वहां तीन सौ अड़तीस सीटें हैं, उनमें से जो एक सौ सत्तर सीटें जीत जाएगा उसकी सरकार बन जाएगी। उन एक सौ सत्तर सीटों में से सोलह कनाडा के अंदर फिलहाल पंजाबी सांसद हैं। आप इससे अंदाजा लगाइए, ये लोग हैं पंजाब, पंजाबी सांसद जो वहां पर कनाडा के अंदर सांसद बने हुए हैं। इंटरेस्टिंग कहानी देखो अब आप यहां पर। इंटरेस्टिंग कहानी यह है कि जो कनाडा की संसद है ना, उसमें दो हज़ार इक्कीस के जो चुनाव हुए थे उसमें उनचास भारतीय मूल के लोग थे जो चुनाव में मौजूद थे। तकरीबन पैंतीस कैंडिडेट पंजाब के थे, उनमें से आठ सीटें ऐसी थी जिन पर पंजाबी ही पंजाबी के सामने खड़ा हुआ था। आठ में से पांच सीटों पर दो पंजाबी, तीन सीटों पर तीन तीन पंजाबी एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रहे थे। यह हाल है कनाडा का। दो हज़ार इक्कीस के चुनाव परिणाम की बात करें तो सत्रह सीट ऐसी थी जिन पर भारतीय जीते थे। सत्रह सांसदों में से सोलह पंजाबी थे। तीन सौ अड़तीस में से एक सौ सत्तर जिसके पास होंगी वो जाकर अपनी सरकार बनाएगा। इतनी बात समझ में आती है। अब देखो इसकी थोड़ी सी कहानी को और समझते हैं। इसकी कहानी को जब समझेंगे तो आप निकलेंगे। दो हज़ार उन्नीस में क्या हुआ था, जब आम चुनाव हुए थे तो ट्रूडो बहुत मुश्किल से जीत पाए थे। एक सौ सत्तर सीट चाहिए थी, ट्रूडो को एक सौ सत्तावन सीटें मिली थी। इसके साथ साथ जो विपक्षी पार्टी थी उसको एक सौ इक्कीस सीटें मिली थी। सरकार बनाने के लिए एक सौ सत्तर सीटें चाहिए थी। उस समय पर एक पार्टी थी जिसका नाम था न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी। जो न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी थी ना, उसका मालिक था ये जगजीत जगमीत सिंह। ये जगमीत सिंह जो है ये न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी का सांसद था और इसके पास चौबीस सीटें थी। इसके समर्थन से ट्रूडो प्रधानमंत्री बन पाए थे। अब ये जो जगमीत सिंह है ना, ये असल मायने में खालिस्तान का सिंपैथाइजर है। चूंकि ये खालिस्तान का सिंपैथाइजर है, खालिस्तान का समर्थन करता है, तो ऐसी स्थिति में कनाडा के अंदर ट्रूडो को इसके समर्थन के बिना दो हज़ार उन्नीस में सत्ता नहीं मिल रही थी। खैर दो हज़ार इक्कीस में फिर चुनाव हुए, बीच में दिक्कत हो गई। दो हज़ार इक्कीस के चुनाव के अंदर भी ट्रूडो को यह समझ में आ गया कि यदि जगमीत सिंह की पार्टी, जिसका नाम न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी है, इसका समर्थन अगर नहीं मिला तो सरकार बनाने में मुसीबत हो जाएगी। ऐसी स्थिति में ट्रूडो सिखों का, अब आप सिखों का महत्व समझिए, वहां पर सोलह सत्रह सीटें जब सिख वहां पर निकाल के ले जा रहे हैं तो यह बड़ी पार्टी कंसीडर की जाएगी, बड़ी पार्टी कंसीडर की जाएगी, इनका वोट शेयर इसको चाहिए। ऐसी स्थिति में इन्होंने जगमीत सिंह के साथ, जो कि खालिस्तानी सिंपैथाइजर है, उसके साथ में इन्होंने एक टाई अप किया। क्या टाई अप किया? कॉन्फिडेंस एंड सप्लाई एग्रीमेंट, जिसके अंदर यह था कि भाई देखो बात ऐसी है कि दो हज़ार पच्चीस तक हम लोग एक दूसरे का कई मुद्दों पर समर्थन करेंगे। दोनों ने आपस में एक दूसरे के साथ मित्रता का हाथ, वो हाथ बढ़ाया।
इसी कारण से ट्रूडो के जो जगमीत सिंह के कहने पर ट्रूडो जो है ना वो खालिस्तान के समर्थन में बातें बोलते हैं। यही कारण है कि जगमीत सिंह इन्हीं मामलों में अपने द्वारा कश्मीरी अलगाववाद हो या खालिस्तान की बात हो, ट्रूडो को खींच कर ले आते हैं कि तुम पीएम हो, इस मामले पर बोलो। तो उम्मीद है अब आपको वो कहानी समझ में आ जाए कि जो पीएम जगमीत है ना, मतलब जगमीत जो है वो असल में पीएम की मजबूरी है।